दोस्तों, हम लोगों के शरीर को हर एक मौसम, हर एक सीज़न के लिए अलग अलग समस्याओं का सामना करना पड़ता है, लेकिन एक ऐसा समस्या है जो हर मौसम में हम लोग को होने का खतरा रहता है, लगभग होता ही है। तो वो समस्या है सर्दी, खांसी और बुखार। जैसे कि हम लोग बरसात के मौसम में अगर बाहर कहीं जाते, भीग जाते या फिर घर पे भीग जाते हैं तो हम लोग को सर्दी, खांसी और बुखार होने का खतरा रहता है, चांस रहता है। और हम लोग ठंडे के मौसम में, जाड़े के मौसम में अगर हम लोग ठंडे पानी से नहा लिए और तो भी हम लोग को सर्दी, खांसी और बुखार होने का खतरा रहता है। और कभी हम लोग अगर गर्मी के मौसम में बाहर से हैं या फिर घर में ही हैं और फ्रिज का बहुत ज़्यादा ठंडा पानी या फिर कहीं से भी ठंडा पानी पी लिए तो हम लोग को सर्दी, खांसी और बुखार होने का खतरा रहता है। ये जो प्रॉब्लम है ये लगभग सप्ताह दिन तक ठीक हो जाता है अपने आप, लेकिन कभी-कभी किन्हीं को ये प्रॉब्लम जो है पंद्रह दिन, बीस दिन या फिर एक महीने तक भी रह सकता है या फिर उससे भी ज़्यादा रह सकता है। तो उस समय हमको ये प्रॉब्लम जो है गंभीर बीमारी का रूप ले लेता है, तो उससे हमको बचना चाहिए।
और साथ ही इसमें एलर्जी का प्रॉब्लम भी होने लगता है।
तो आज मैं इन्हीं सारी प्रॉब्लमों को ठीक करने वाली एक दवा cetirizine के बारे में फुल आप लोग को डिटेल्स दूंगा। तो प्लीज़ आप लोग वीडियो को लास्ट तक देखिएगा ताकि आप लोग cetirizine tablet से जुड़ी हर एक चीज़ आसानी से समझ में आ सके कि इसके फ़ायदे क्या हैं, इसके साइड इफ़ेक्ट क्या हैं, इनके सावधानी और इसको लेने का तरीका क्या है। तो चलिए दोस्तों, हम लोग वीडियो को शुरू कर लेते हैं। मैं रणधीर आप लोग का अपना YouTube channel medicine inquiry and health tips में स्वागत करता हूं।
दोस्तों, सबसे पहले हम लोग cetirizine tablet के प्राइस के बारे में जानते हैं। तो इसका प्राइस बीस रुपया तैंतीस पैसा पर टेन टेबलेट आता है। आप लोग इसको ऑनलाइन परचेज करेंगे तो शायद कुछ डिस्काउंट के साथ भी मिल जाता है और ये नज़दीकी आपको मेडिकल स्टोर में आसानी से मिल जाएगा। दोस्तों, इस टेबलेट का कंपोजिशन है cetirizine हाइड्रोक्लोराइड। दोस्तों, cetirizine का दो टाइप मार्केट में अवेलेबल, वो है सिरप और टेबलेट। तो आज हम लोग cetirizine 10 mg के बारे में बात करेंगे।
तो cetirizine tablet को Wockhardt limited company manufacture करती है, बनाती है। दोस्तों, अब हम लोग cetirizine tablet के यूजेज के बारे में जानेंगे कि किन बीमारियों को ठीक करने के लिए इस टेबलेट का यूज किया जाता है। तो सबसे पहला है एलर्जी, यानी एलर्जी तो बहुत सारे होते हैं, जैसे कि हम लोग दवा खाते हैं और उसका साइड इफ़ेक्ट हो जाता है शरीर में, तो उससे हम लोग को एलर्जी हो सकती है। किसी को अगर सर्दी जुकाम या फिर नाक बहने जैसी प्रॉब्लम हुई है, खुजली जैसा प्रॉब्लम है, उसके संपर्क में आए तो उससे हम लोग को एलर्जी का प्रॉब्लम हो सकता है। तो इन सारी प्रॉब्लमों को ठीक करता है ये टैबलेट। साथ ही इस टेबलेट को पित्ती, कफ, आँख में बार बार पानी आना, नाक बहना, खुजली, कभी-कभी बुखार, सर्दी जुकाम, स्किन डिजीज़ जैसी समस्याओं को ठीक करने के लिए यूज किया जाता है। दोस्तों, जैसे सब टेबलेट के कुछ ना कुछ साइड इफ़ेक्ट होते हैं, इसके भी हैं, तो वो क्या-क्या है हम लोग जानते हैं। जैसे सिर दर्द, थकान, मुंह सूखना, चक्कर आना, उल्टी, खांसी, कब्ज, ये सब इसके नॉर्मली साइड इफ़ेक्ट है। जनरली होता नहीं है, होने से अपने डॉक्टर से कंसल्ट कीजिएगा।
अब हम लोग जानते हैं कि किन पेशेंट को ये इस टैबलेट का यूज़ नहीं करना चाहिए। जिनको बीपी या डायबिटीज़ का प्रॉब्लम है, गुर्दे या लीवर या हार्ट से कुछ भी प्रॉब्लम है, उन पेशेंट को ये टैबलेट का यूज़ नहीं करना चाहिए। अगर वो करते हैं तो डॉक्टर की निगरानी में ही करें, नहीं तो फिर इसका साइड इफ़ेक्ट कुछ ज़्यादा ही देखने के लिए मिलता है। अब हम लोग इसके लेने के तरीके के बारे में जानते हैं कि इसको जब भी लिया जाता है, भोजन या नाश्ता करने के बाद नॉर्मल वाटर के साथ लिया जाता है। वो सुबह लेना है कि शाम लेना है वो डॉक्टर आपको डिसाइड करेंगे, वही बताएंगे। जनरली इसको शाम को यानी रात में लिया जाता है भोजन करने के बाद, क्योंकि इसमें जो है थोड़ा बहुत नींद की दवा का कंपोजिशन मिक्स रहता है, तो आप दिन में लेंगे तो आपको नींद आने की संभावना होती है, इसलिए इसको रात में लिया जाता है।
और अल्कोहल के साथ इसका सेवन कभी ना करें।
अब जानते हैं इसके स्टोर करने के तरीके के बारे में कि इसको जब भी स्टोर करना है कोई सूखे जगहों पर करना है, नमी वाले क्षेत्रों से दूर रखना है और घर के बच्चों और पालतू जानवरों से इस टैबलेट को दूर रखना है।
उम्मीद करता हूं दोस्तों कि आप लोग को cetirizine 10 mg tablet के बारे में हर एक चीज़ आसानी से समझ में आ गई होगी। अगर ये वीडियो आप लोग को पसंद आया तो मेरे वीडियो को एक लाइक कीजिए, साथ ही इस वीडियो को शेयर कीजिए, दूसरों तक भी जानकारी पहुंचाइए ताकि उनको भी ये जानकारी मिल जाए। उसके बाद आप लोगों को कोई भी प्रश्न या सुझाव हो तो कमेंट सेक्शन में पूछिए, हम उसका तुरंत रिप्लाई करेंगे। साथ ही मेरे चैनल medicine enquiry and health tips को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही बेल आइकन को दबाइए ताकि मेरे द्वारा बनाई वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँचे। तब तक आप लोग स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए दोस्तों। धन्यवाद, मिलते हैं कल एक नए वीडियो के साथ।